नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल योजना ओनलाइन फोर यू पर दोस्तों एक बार फिर आपके सामने एक महत्पूर जानकर लेकर हाजिर हो चुके हैं अब पतादे कि सरकार दोरा महिलाओ को बड़ी सोगात दी गई है यानि कि एक क्रोड तैतिस लाग महिलाओ को अब सरकार एक-एक स्मार्टफोन देने जा रही है जिसमें तीन साल तक का इंटरनेट वीफिरी दिया जाएगा जीहां दोस्तों यह सरकार की आब तक की सबसे बड़ी सोगात है जो महिलाओ को परदान की जाएगी लेकिन आपके मन में यह सवाल चल रहा होगा कि यह किन महिलाओ को दे जाएगा इसमें योगता क्या है और किस परकार से महिला यह लाव ले सकती है तो मैं आपके सभी डाउट इस वीडियो के माध्यम से किलियर करने जा रहा हूँ आपको बताऊंगा किस प्रकार से आपको यह लाब दे जाएगा और किन महिला को यह लाब मिलेगा अगर आप भी महिला हैं और लाब लेना चाहती हैं तो आप इस वीडियो को सुर से लेकर लाश तक जरूर देखेगा और दोस्तो हम आपसे निवदन करेंगे कि वीडियो को लाइक नहीं क्या है तो अभी वीडियो को लाइक कर दीजे क्योंकि सबसे बैस्ट जो जानकारी है हम आपको इस चैनल के माध्यम से देते रहते हैं दोस्तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करेंगा तो जोले वीडियो को शुरू करते हैं परदेश सरकार दुवारा विधान सभा में वर्स 2022 का बजट पारित क्या गया है जिया दोस्तो कुछी दिन पहले ये बजट पारित के गया है जिसकी अंत्रगत हर तबके की वैक्ति को हर तबके की महिला को दोस्तो कई बड़े लाव यहाँ पर दिये गए है क्यानिके चैनल किसान हो मजदूर हो क्रमचारी हो पैन संधारक हो महिला हो सभी वैक्तियों को यहाँ पर कहीं न कहीं लाव दिया गया है जिससे की सभी वैक्ति खुश भी होते नजर आ रहे हैं लेकिन सबसे बड़ी जो सोगात दी गई है वह महिलाव को दी गई है दोस्तो इस बजट में महिलाव को नंबर वन लाव दिया गया है मैं आपको दाँ चाहूंगा कि एक क्रोड 33 लाख महिलाओ को अब सरकार की तरफ से एक-एक स्मार्टफोन देने का वाइदा सरकार दौरा किया गया है एलान हो जुका है अब दोस्तों इसमें आपको महिलाओ को एक-एक स्मार्टफोन दिया जाएगा और एक स्मार्टफोन के साथ तीन साल का यहाँ पर महिना गलत लिखावा है दोस्तों इसके लिए हम गलती माफी चाहेंगे यहां पर तीन साल का आपको दोस्तो जो नैट है वहवी मुफ्त में ही दिया जाएगा यह स्विधा अब तक कि सबसे बड़ी स्विधा सरकार की तरफ से मिलने जा रही है अब यह लाब किन को मिलेगा और किसको नहीं मिलेगा कैसे दिया जाएगा उसके बारे में यहां पर आपको सभी जानकर यहां पर दे देते हैं तो दोस्तो इस वीडियो को आप एंड तक वोच जरूर करेगा वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी वीडियो को लाइक करेगा कि किस प्रकार से आप यह है लाव ले सकते हैं चले इसके बारे में एक बारी हाँ पर जानकरी प्राप्त कर लेते हैं दोस्तों मुख्य मंत्री ने बजट पारित करते हुए कहा है कि हम 10,000 से ज़्यादा राज्य के अंत्रगत होमगार की भरती की सुरुवात करने जा रहे हैं यान के जो करमचारी हैं जो बेरोजगार हैं उनके लिए भी यहाँ पर बड़ी सोगात दी गई है और दोस्तों 10,000 से अधिक जो सिक्सा भरती हैं उनके लिए भी दोस्तों भरती सरकारी तरफ से निकालने जा रही है इन भरतियों की सरकारी तरफ से बड़ी सोगात दे दी दोस्तों गोषना भी कर दी गई हैं महिलाव को यहां पर लाब जा गया है लेकिन साथ-साथ किसानों को जैसे कि मैंने आपको शुरुवात में बताया है किसानों को बेरोजगार युवाव को और जो नोकरी पर व्यक्ति हैं पैंसंधारक हैं उनको भी यहां पर बड़ी फु प्राजिस्तान के मुख्यमंतरी असोक गहलोत द्वारा की गई है क्योंकि बजट जो पारित के गया है वे है तोस्तों असोक गहलोत द्वारा क्या गया है जिसमें महिलाव को सबसे बड़ी सोगात दी गई है एक एक स्मार्टफोन महिलाव को दिया जाएगा और तीन साल का जो इंटरनेट है वह भी मुफ्त में ही मिलने जा रहा है अगर आप भी राजिस्थान के निवासी हैं राजिस्थान से बलोंग करते हैं महिलाए हैं तो वह आसानिस से स्मार्टफोन और तिन साल तक का फिरी इंटरनेट की जो सुविदाई हैं वह प्राप्त कर सकती हैं अगर दोस्तों अधर राजियों में भी जो बजट है वह पारित क्या जा रहा है अगर आप जानना चाहेंगे कि हमारे राजियों में किस पकार से बजट में महिलाओ को लाब दे जा रहा है और हाँ दोस्तो आप यह जुरूरू बतेगा कि आप कि राज्य के रहने वाले हैं ताकि हम आपके राज्य की जानकरी आप तक पहुंचा सकते हैं यह थे आपके लिए महत्पून जानकरी जानकर कैसे लगी कमेंट बुक्ष मुखने जुरूरू बतेगा और आपसे हम निवेदन करते हैं कि वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को आप भी लाइक कर दीजिए जाज से यदा शियर भी करेगा आप चैनल पर पहली बार आये हैं तो चैनल को आप जुरूर सब्सक्राइब करेगा सबसे पहले आपको मिल सके तो मिलते हैं आपको नए इस टुडियो में सब तक के लिए जाए हिंद जा भारत